हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों देखिए, मेरे पास एक timer है। दोस्तों इसको gic timer बोलते हैं। और दोस्तों इसको जो है किस प्रकार से जो है उपयोग करते हैं दोस्तों, सारा प्रोसेस आपको जो है इस वीडियो में लाइव दिखाऊंगा। दोस्तों देखिए, यहाँ पे हमारा देखिए 18 नंबर पे जो है स्टार का जो है सिंबल दिया है और 28 नंबर पे डेल्टा का। और दोस्तों देखिए, ये वाला हमारा टर्मिनल ए टू का है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए 17 नंबर पे दोस्तों हमारा कॉमन टर्मिनल है और ए वन दोस्तों ए वन और ए टू पे हमको जो है 220 वोल्ट जो है एसी सप्लाई देना है। दोस्तों देखिए, यहाँ पे जो है इसका जो है सिंबल दिया हुआ है। यहाँ पे दोस्तों देखिए साफ साफ लिखा है 220 volt AC A one A two terminal पे देना है हमको। और दोस्तों देखिए, जब हम जो है 17 नंबर पे जो है अगर फेस सप्लाई देते हैं, उस कंडीशन में दोस्तों हमारा जो है स्टार्टिंग में हमारा जो है स्टार जो है 18 नंबर से जो है आउट होगा, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों डेल्टा हमारा जो टाइमिंग्स फिक्स रहेगा, उसके बाद दोस्तों 28 नंबर टर्मिनल से जो है दोस्तों हमारा जो है कॉमन दिया रहेंगे, वो सप्लाई हमारा जो है 28 नंबर पे जो है आउट होगा, ठीक है। और दोस्तों देखिए, यहाँ पे जो है इसका स्पेसिफिकेशन जो है देख सकते हो। और दोस्तों इसका जो है टाइमिंग का दोस्तों किस प्रकार से जो है सेट करते हैं, चलिए मैं आप लोग को उसको भी जो है बता देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे देखिए, इस सिंबल के माध्यम से दोस्तों आप जो है आसानी से इसको जो है समझ सकते हो। दोस्तों देखिए, ऊपर में दिया है 30 60 90 करके, ठीक है। और दोस्तों नीचे में देखिए पॉइंट में दिया हुआ है। दोस्तों उसको जो है दोनों को आपस में जो है गुणा करोगे तो दोस्तों उसका जो है सेकंड जो है आपको जो है निकल के आ जाएगा। दोस्तों जैसे 30 में है और पॉइंट वन से जो है सेकंड गुणा करोगे दोस्तों 3 सेकंड का जो है टाइम आएगा। उस प्रकार से दोस्तों आप जो है उसका टाइम निकाल सकते हो। और दोस्तों देखिए, मैं इसमें जो है ए वन और ए टू टर्मिनल पे दोस्तों देखिए मैं एक वायर जो है कनेक्ट कर चुका हूँ। अब दोस्तों इसको जो है लाइव टेस्ट करेंगे, इसमें जो है पावर दे के देखेंगे दोस्तों हमारा कि ये जो सेटिंग रहता है दोस्तों उसी टाइमिंग पे जो है हमारा स्टार से डेल्टा पकड़ता है कि नहीं पकड़ता है, ठीक है। दोस्तों एक बार जो है यहाँ पे देखिए इसका पूरा स्पेसिफिकेशन जो है दिया हुआ है। चलिए दोस्तों मैं क्या करूँगा, इसमें जो है पावर देता हूँ और आप लोग को जो है दिखाता हूँ। तो दोस्तों देखिए मेरा जो है कितने में है, छः सेकंड पे दोस्तों सेट है, ठीक है। अब देखिए छः सेकंड के बाद ये दोस्तों हमारा अभी स्टार ऑन है, उसके बाद जो है डेल्टा में कन्वर्ट हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए ये हमारा जो है प्रॉपर वर्किंग कंडीशन में है। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है आप भी अपना जो है timer को दोस्तों सेट कर सकते हो, उसका जो है टाइम को भी मतलब सेकंड के हिसाब से सेटिंग करके आप जो है इसका उपयोग कर सकते हो। दोस्तों वीडियो जो है कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा।